सब्सक्राइब कीजी Techwinds चैनल को और इस बेल आइकन को भी दबा दीजी ता कि फ्यूचर में आप बहुत अच्छे अच्छी वीडियो देख पाएं हलो दोस्तों मैं हूँ मैजूर और आप देख रहे हैं Techwinds और आप लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है तो आज की इस वीडियो में करने जा रहे हैं एक review जो की होगा Moto G5 Plus के उपर जो Moto G5 Plus है वो आता है दो variant पे एक 4GB RAM और 64GB आलर वेरियंट और एक 3GB RAM और 32GB आलर वेरियंट जो 4GB RAM और 64GB आलर वेरियंट है वो आता है 15,999 रुपीज का और जो 3GB RAM और 32GB वाले वेरियंट है वो आपको मिल जाएगा आराउंड 14,000 रुपीज का जो Moto G5 Plus है वो आता है 4GB RAM और 64GB की इंटरनल स्टोरेज के साथ जिसका आप एकस्पेंड कर सकते हो तुरो है नाज़ी कार्ड अप टूण 28GB यह आता है 13MP प्लस 13MP के Dual Back Rear Camera के साथ जिसका आपको Aperature मिलेगा F2.0 का और Dual Tone LED Plus आपको मिलेगी जो Front Facing Camera है वो आता है 8MP का और आपको Front Mavic Plus देखने को मिलेगा इसमें आपको मिलती है 13.97 cm मतलब 5.5 इंचेस की Full HD स्क्रीन जो की आती है 1080 x 1920 पिक्सल के साथ इसमें आपको Corning Gorilla Glass थरीका भी Protection मिल जाएगा यह आता है Dual Nano Hybrid Sim Slot के साथ जिसमें आप एक साथ एक टाइम में दो 4G Sim यूज़ कर सकते हो जो कि एक बहुत अच्छी बात है यह Full Metal Body के साथ आता है इसके साथ आपको एक Fingerprint Scanner मिल जाता है यह Android 7.1 Nogget पे Operate करता है और यह Snapdragon 625 वाले OctaCore Processor के साथ आता है जिसका हर एक Core 2.0 GHz पे Clock है इसके साथ आपको मिलेगी 3000 mAh की Lion बैटरी जो की Fast Charging सपोर्ट करती है और यह आता है आपको एक साल की Warranty के साथ और 6 महने की Warranty आपको इसके जो साथ में Appareals मिलेंगे उनके साथ आईगी आपको Warranty तो यह बहुत अच्छा Mobile है इस Price Range में बहुत अच्छा Mobile है इसका Camera भी अच्छा है सब कुछ अच्छा है तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह Mobile पसंद आएगा अगर आपको लेना है तो description में आपको link मिल जाएगी अगर आप उस link से लेते भी है तो मुझे कोई फायदा नहीं होने वाला है यह कोई कमाई के लिए नहीं था बस ऐसी link है तो ठीक आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो आप जरूर लाइक करिए और हमारी चैनल Tech Points को सब्सक्राइब करिए अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई होगी तो आप dislike भी कर सकते हैं और in future में आपको अगर कोई भी वीडियो चाहिए हो टेकनीकल से रिलेटेड या फिर कोई भी फील्ड से रिलेटेड तो आप जरूर कमेंट करिए मैं जरूर आपकी वो कमेंट पढ़ूंगा और उस टॉपिक के पर वीडियो बनाऊंगा तो आज की वीडियो यहीं पर खतम होती है